आज हम जो कलमा है उसकी दूसरी किसम फैल के हवाले से पढ़नी की कोशिश करेंगे पिछली वीडियो में हमने जो कलमी की पहली किसम है इस हम के हवाले से हमने तफसील से पढ़ा है आज कि इस वीडियो में हम जो कलमी की दूसरी चिसम है फैल इस होाले से अपना सबग शुरू करए गे फैल वो कलमा जिसमें किसी काम का करना या होना पाया जाए फैल कहलाता है फैल की जमा अफखाल है फैल हमेशा मजदर से बनता है और इसमें कोई ना कोई जमाना पाया जाता है जैसे आसिफ ने खत लेका आसिफ खत लिखता है आसिफ खत लिखेगा इन मिसालों में लिखा लिखता है और लिखेगा अफ़ाल है जो लिखना मजदर से बने है और इनमें बिलतर्तीब जमाना माजी हाल और मुस्तक्बिल पाय जाता है फाइल फैल यानी काम करने वाले शख्स को फाइल कहते है उपर की मिसालों में आसे फाइल है क्यूंकि उसने लिखने का फैल यानी काम सरअजाम दिया है मफगूल जिस शख्स या चीज़ पर कोई फैल यानी काम वाके हुआ हो उसे मफगूल कहते है उपर की मिसालों में खत मफगूल है क्यूंकि इस पर लिखने का फैल वाके हुआ है फैल की अकसाम फैल की कई अकसाम है जिन में चंद एक तरजजिल है फैल की अकसाम बलहाज जमाना जमानी की लिहास से फैल की तीन अकसाम है फैल माजी फैल हाल फैल मुस्तक्बिल